हेलो एवरीबॉडी, मैं Dr. Vikram Mhaskar हूं, एक घुटने और कंधे का विशेषज्ञ, नई दिल्ली इंडिया से। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं योगा और नी हेल्थ, मतलब घुटने का स्वास्थ्य, इन दोनों में क्या लेना देना है। नाउ योगा जो है ये एक बहुत ही पुराना शास्त्र है जो हमारे भारत में ओरिजिनेट हुआ था और बहुत लोग विश्व भर में इसका लुत्फ उठाते हैं। मोदी जी के द्वारा हमारा एक योगा डे भी है हर साल। अवेयरनेस योगा के बारे में पूरे विश्व में है और इसके बेनिफिट्स नॉट ओनली हेल्थ पे पर मानसिक हेल्थ पे भी देखा गया है। तो योगा जो है नी हेल्थ पे कैसे इफेक्ट करता है इसके बारे में जानते हैं। Number one, yoga has two effects. One, मानसिक रूप से आपका मस्तिष्क जो है वो सब कुछ कंट्रोल करता है, आपके मांसपेशियों को, आपके हड्डियों को, आपको, आपके जोड़ों को। ये आपका सीपीयू है बॉडी में। ये सारे अंग ब्रेन से बात करती है, मस्तिष्क से बात करती है नसों के द्वारा। अगर इनके कोऑर्डिनेशन अच्छे हो तो चोट लगने के कारण के आसार कम होते हैं। ये योगा जो है आपको डिसिप्लिन सिखाता है, आपको शांत रखता है। अगर बहुत ज्यादा कमांड आप दोगे सीपीयू में क्या होगा, सीपीयू गर्म हो जाता है, आपका फोन भी गर्म हो जाता है। वैसे ही जब आप योगा करते हो एक तरीके से आप शांत हो जाते हो मन ही मन में, तो आप सही डिसीजन ले सकते हो in a spur of the moment. Specially sports में बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी दर्द हो रहा हो उसमें भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक होता है दर्द, एक होता है मानसिक रूप से ये चीज अफेक्ट करना कि अगर मुझे दर्द हो तो ये तो नहीं होगा, वो तो नहीं होगा, जिससे क्या कारण एक दर्द जो 10% है वो 100% चला। तो जब आप योगा करते हो आप अपने माइंड को कंट्रोल करते हो। और मैं हर पेशेंट को बोलता हूँ, mind decides everything in your body. आप काफी हद तक अपने बॉडी, अपने घुटने को कंट्रोल कर सकते हो अपने माइंड के द्वारा। आपने ऋषि मुनियों को देखा होगा जो हिमालय में जाते हैं, उनको दर्द ही नहीं होता, वो कंबल भी नहीं ओढ़ रहे हैं और चल रहे हैं वहां, वो कैसे होता है? उन्होंने एक तरीके से अपने माइंड को पूरा वश में कर दिया है। तो योगा आपको वो चीज सिखाता है ताकि आपकी सहनशीलता और आपकी कोऑर्डिनेशन, मतलब आपके घुटने और आपके आपके मस्तिष्क जो है सही टाइम और सही तरीके से बात करे, ताकि आप चोट से या कोई भी इशू से घुटने में आप बच सकें। दूसरी चीज है फिजिकल फिटनेस। नाउ योगा दो चीजें करता है। योगा में कोई वेट्स इत्यादि नहीं करते, आप सारा बॉडी वेट यूज करते हो, तो ये जरूरत से ज्यादा लोड बॉडी में कभी नहीं जाता। जो दोल्ले शोल्ले बनाते हैं, बड़े बड़े डंबल उठाते हैं, कभी-कभी हो सकता है वो जरूरत से ज्यादा लोड ले रहे हो, जिससे चोट लग सकती है। पर योगा आपके बॉडी वेट को यूज करता है। तो वो दो चीजें करती है इसमें। एक तो फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करती है। जोड़ जो है वो काफी हद तक मोड़ पाते हैं, सीधा कर पाते हैं। जो कभी-कभी अगर हम एक्सरसाइज के इत्यादि नहीं है, हम यूज टू नहीं है, तो क्या होता है कि हमारी जो फ्लेक्सिबिलिटी है, जोड़ों की मूवमेंट जो है वो धीरे-धीरे से कम होती जाती है। योगा इनमें वो क्षमता वापस ले आता है। दूसरी चीज है स्ट्रेंथ। नाउ जब लोड जाएगा जोड़ पे, जोड़ को संतुलित करते हैं लिगामेंट, स्नायुबंधु और मांसपेशियां। मांसपेशियां जो है इनमें कॉन्ट्रैक्शन होती है, ये स्ट्रॉन्गर हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं इसके वजह से, तो वो आपके घुटने को कंट्रोल बेटर कर सकते हैं ताकि स्नायुबंधु या लिगामेंट पे कम जोर पड़े। तो योगा के अलग-अलग आसन हैं, जैसे आपका ट्री पोज हो, आपका पाम ट्री पोज हो, कॉप्स पोज हो जो लेटने वाला, अ, पोजीशन है, या आपका हस्त पदंगुस्तासना पोज हो, जिसके द्वारा क्या करते हो आप, आप अपने फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करते हो। और जब आप स्टिक पोज इत्यादि में खड़े होते हो, इसमें क्या होता है कि आप एक पैर पे खड़े होने के वजह से लोड पूरा उस पैर पे जाता है, तो क्वाड्रिसेप्स, हैमस्ट्रिंग्स, जांघ के मांसपेशियां, आपके पिंडलियों में जोर जाने के वजह से उनमें कोऑर्डिनेशन जो है वो बेटर हो जाता है। जो पाम ट्री पोज है या पोजेस जिसपे आप अपने टोज पे खड़े हो जाते हो, इनमें आपके काफ मसल्स या पिंडलियों में जोर जाता है ताकि उनमें भी क्षमता बढ़े, स्ट्रेंथ बढ़े और आपके घुटने को वो बैलेंस कर पाए। कॉर्प्स पोज मतलब जो पोज आप लेटते हो योगा में, उसमें क्या है, आप रिलैक्सेशन सीखते हो अपने कोर मसल ग्रुप्स। देखो दो तरीके के मसल ग्रुप्स, एक्सट्रीमिटी वाले मसल ग्रुप्स जैसे घुटने एक्सेट्रा, और कोर होती है लोअर बैक, एब्डोमिनल मसल्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पोस्चर के लिए और ये सारे मांसपेशियों को कंट्रोल करने के लिए। तो ये सारे, अ, आसना जो है ये कोर मांसपेशियों पे भी काम करती है, जिससे कोऑर्डिनेशन बेटर होती है। मुझे उम्मीद है इस वीडियो के द्वारा आपको योगा और उसका जो, अ, अ, नाता है नी हेल्थ के साथ, उसके बारे में काफी पता चला है। अगर आपका, आपको मेरा वीडियो पसंद आया, please like and subscribe to my channel and please follow me on Instagram. Thank you.